तो आप कौन से गांव से हैं? ये भी तो जाना जरूरी है हमारे लिए।
मैं यूपी, हाँ यूपी में एक डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर है और डिस्ट्रिक्ट में भी नहीं, डिस्ट्रिक्ट बुलंदशहर में एक बहुत ही आगे चल के बुगरासी करके एक गांव है। तो यहाँ से मेरे वालिद साहब हैं। मैं पैदा तो यहीं हुआ हूँ दिल्ली में, लेकिन मैं जाता रहता हूँ। तो मेरे वालिद साहब की जो ज़ुबान है, जो वहाँ के गाँव के लोगों की ज़ुबान है, मेरी आदत थी घर में उसी तरह बोलता हूँ मैं, तो उससे शर्मा रहा था मैं। तो वहाँ की गाँव की बोली, आ, मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। मैंने टाइटैनिक की स्टोरी अपने गाँव की बोली में बोलनी बता दी और वो पूरी टाइटैनिक की स्टोरी लोगों को इतनी पसंद आई क्योंकि मैं मैंने वो सारी चीज़ें टाइटैनिक में डाल दी जो मेरे गांव में हुआ करती थी। मिसाल के तौर पे मैंने ऐसे शुरू किया था और मुझे याद है मैं इसी स्टूडियो में शुरू किया था, यहीं पे बैठ के पहली बार मैं माइक पे ऐसे गया था टाइटैनिक के दिखाने। यूँ लक्कड़ की इतनी बड़ी नौका बना दी है और कप्तान साहब कह रहे डूबने को ना हो ये जहाज। मैं कह रहा हूँ जब तुझे गधे के बच्चे यूँ पता था कि डूबने को ना या कर टेस्ट ड्राइव लेके आ जाता, तेरे कॉन्फिडेंस के चक्कर में कई हजार लोग मार दिए। अब टाइटैनिक में हमारे लौंडो जैक बैठा हुआ है और वाह के साथ छपरिया बैठी है। जैक कह रहा हूँ टाइटैनिक में सबसे आगे आके हाथ चौरा ले छपरिया। केट विंसलेट कह रही मैं ना चौरा रही, मेरे तो बगल के बाल बढ़ रहे हैं, अगर सब देख लेंगे तो कितनी शर्म आ गई, आगे चल रहे हैं। और मैंने मैंने एक्चुअली ये जब बोला लोगों ने कॉल करनी इतनी शुरू कर दी। और यकीन करिए क्योंकि मैं मैं ये घर की बातें बताता नहीं था लोगों को कि हमारे गांव में क्या क्या होता है। जब बताने लगा तो लोग कहने लगे यार रोज बताया करो तुम्हारे टाइटैनिक बताया करो तुम्हारे गांव में क्या होता है।
बिल्कुल।
तो मिसाल के तौर पे आ, एक दिन छपरिया कह रही जैक से, जैक मैं तो बोर हो रही हूँ, क्या करें, कोई खेल बता दे। जैक कह रहा हो वो खेले हैं, चल गुड़ चिपक चिपक मक्खी भिनक भिनक, सारी चीज। और ये इतना उस वक्त फट्टो कहता था मैं इसे, क्योंकि मेरी फाइट ये थी कि जब बोट जब जहाज सिंक हो गया तो एक बोट बचा हुआ था, उसको मैं फट्टो कहता था कि छपरिया हमेशा उस पर क्यों बैठती रहती थी, थोड़ी देर उसे भी बिठा लेती थी, खुद पानी में आ जाती है ना।
आ जाते। तो ये तो हमने बात करी आपके mirchi murga के जो आप प्रैंक कॉल करते हैं, ऐसे कई प्रैंक्स में आप एक सोशल मैसेजेस भी देते हैं, जैसे आप लोगों को कहते हैं कि आप ऐसे करें वैसे करें, तो ये कैसे आपके अचानक से प्रैंक से सोशल मैसेज पे आप कैसे पहुंचे?
हाँ, थोड़ा सा लोगों को अजीब सा लगता है कि प्रैंक कॉल में सोशल मैसेज कैसे हो सकता है, कोई, कोई ऐसी बात कैसे कर सकता है कि आ, कोई कायदे की बात कर ले। मुझे ये लगता है कि इस तरह की बात करने के लिए रेडियो जॉकी होना ज़रूरी नहीं है, या फिर कोई आप जैसा प्यारा और ख़ूबसूरत एंकर होना ही ज़रूरी नहीं है। जनरली वैसे ही लोग मतलब घरों पे हमें बताया कि किसी को हर्ट मत करो, किसी का दिल मत दुखाओ। तो ये मुझे कैसे आया था मेरे जहन में, क्योंकि मुर्गा जब तक बहुत मशहूर हो चुका था और हर शाम साढ़े सात बजे मुर्गा चलता था, तो लोग इंतज़ार करा करते थे, जब ड्राइव कर रहे हैं तो ख़ास तौर से मुर्गा आएगा उसका इंतज़ार करते थे। तो एक दिन क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली हमारी दिल्ली में बहुत साल पहले आपको याद होगा सीरियल ब्लास्ट हुए थे, सरोजनी नगर में भी ब्लास्ट हुआ था।
जी। जी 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 जी।
अब वो शाम को हुए थे, अब जब ब्लास्ट हो गए और लोग radio सुन रहे थे उस वक्त, तो लोगों को इंतज़ार भी था मुर्गा आएगा, लेकिन मेरे अंदर से दिल ने ये गवारा नहीं किया क्योंकि उनका कंसंट्रेशन सारा उस वक्त था कि गाने के बाद मुर्गा आएगा।
मुर्गा आएगा।
मैंने उसी वक्त वो चीज़ शुरू कर दी जो मैं चाहता था कहने, और मैंने उसी अंदाज में कि लोगों को लगे कि प्रैंक कॉल है, वो प्रैंक कॉल होते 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 एक सोशल मैसेज की तरफ जाना शुरू हो गया और लोगों ने इतना अप्रिशिएट किया कि बिल्कुल सही किया, क्योंकि हमें भी लग रहा था शायद आप हंसेंगे हंसाएंगे, लेकिन ज़रूरत इस वक्त इसी चीज़ की है कि लोग पैनिक ना हो। और काफ़ी लोग घायल हो गए थे तो कि ब्लड डोनेट अगर कर सकते हैं तो प्लीज़ हॉस्पिटल जाइए। उसी प्रैंक पे मैंने ये भी मेंशन कर दिया था कि हेल्पलाइन नंबर्स क्या हैं, अगर आपका कोई अपना नहीं मिल रहा तो आप कहाँ ढूंढ सकते हैं, किससे पूछ सकते हैं। और ये एक प्रैंक कॉल के ज़रिए आपको मालूम है, मुझे ये लगता है कि किसी से आप ये कहें कि अच्छी बातें किया करो, हर हर धर्म की इज्जत किया करो और लड़कियों के साथ इज्जत से पेश आया करो। अगर ये नॉर्मल तरीके से कहेंगे ना, असर नहीं पड़ता लोगों पर, क्योंकि उनको लगता है यार कहते आ रहे हैं, कहते आ रहे हैं, कहते आ रहे हैं।
नहीं पड़ता, बिल्कुल।
लेकिन प्रैंक कॉल क्योंकि इसीलिए काम कर जाती हैं क्योंकि उसमें मैं घुमा के लाने की कोशिश करता हूँ और ये कोशिश करता हूँ कि अब देखा कैसा लग रहा है तुझे, तो जब ऐसा लगता है ना उसे, तो मुझे लगता है कि लोगों पे ज़्यादा असर होता है लोगों को। तो मैंने यही सोचा कि मैं इस तरह की जितनी चीज़ें हैं, क्योंकि लोग पसंद करते हैं प्रैंक कॉल को, मुर्गा को, तो मैं इन चीज़ों में जब जब मुझे लगेगा वक्त ऐसा होगा, चाहे किसी कम्युनिटी के बारे में हो या किसी लड़कियों के बारे में हो या फिर किसी आ, लोगों के बारे में हो, ख़ास तौर से छेड़छाड़ के बारे में हो, तो मैं हमेशा प्रैंक कॉल के ज़रिए ही अपना मैसेज दूंगा।